सीरियल अनुपमा की कहानी में ऐसा बहुत कम होता है जब अनुपमा की बा से बनती हो बा अकसर अनुपमा को ताने मारते रहती है जब भी कुछ गलत होता है तो बा अनुपमा को कोसना सुरू कर देती है बा को अब तक लगता था कि वनराज की बरबादी के पीछे अनुज का हाथ है अब तोशु के एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर का सच सामने आने के बाद भी बा अनुपमा को जलील कर रही है बा दावा करती है कि अनुपमा कभी खुश नहीं रहेंगी हालांकि असल जिन्दगी में बा से अनुपमा की खुब बनती है अनुपमा यानि रुपाली गांगुली बा को काफी मानती है कुछ समय पहले ही रुपाली गांगुली ने अलपना बुच को जन्मदिन की बदाई दी है इस खास मौके पर रुपाली गांगुली ने अपनी यादों के पिटारे खोल दिये हैं रुपाली गांगुली ने सोसल मीडिया पर अपनी और अल्पना बुच की कई शांदार तस्वीरे शेयर की हैं इन तस्वीरों में रुपाली गांगुली अपनी ओन स्क्रीन सास के साथ फोज देती नजर आ रही हैं किसी तस्वीर में रुपाली गांगुली अलपना भुच को तंग कर रही हैं तो किसी तस्वीर में अपनी ओन स्क्रीन सास पर प्यार लुटा रही हैं इन तस्वीरों को शेर करते हुए अनुपमा ने लिखा हैपी बड़े माई कटलेट हम दोनों एक्टर से बेस्टी कब बन गए किसी को पता ही नहीं चला लब यू बा, भगवान आपको सुक सांती समरिद्धी और मुझे जिंदगी बर जेलने की शक्ती दे हैपी बड़े थू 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 गौड तलब है कि बा यानि अलपना बूच इस समय सोसल मीडिया पर बूरी तरह ट्रोल हो रही है हाली में बा तोसु का शपोड करती नजर आई थी बाकी ये हरकत दर्सकों को जरा भी पसंद नहीं आई है इसकी वज़ा से लोग ने अलपना बूच को खरी खोटी सुनाना शुरू कर दिया है लोग बा को अनपढ और गवार औरत तक बता रहे हैं बा और अनुपमा के इस क्यूट कमेस्ट्री पर आपका क्या कहना है कॉमेंट कर हमें जरूर बताएं बॉलीवड और अन्टर्टेन्मेंट की खबरूगले दिख्टे ये अबीवी एन्टर्टेन्मेंट